कोरोना के बाद मद्द बदेश के शेत्र में एक महामारी ने पेर पसा रहे हैं जहां अभी तक पाँच मासूम बच्चों की इस महामारी ने जान ले ली है मद्द बदेश के सागज लेकर रातकड़ में एक बेहत महामारी जिसका नाम मीजल बताये जा रहा है उसने पेर पसा रहे हैं या कुछ मासूमों की इस बीमारी से महब की खबर है अर्बन कंस्ट्रक्शन लेकर आए हैं आपके लिए All in One सलूशन जाहे कंस्ट्रक्शन हो या हो नक्सा हम आपके घर को आपके सपनों का घर बना के देंगे वो भी बाजिब दमों पर तो आज ही विजिट करें सागजिले के कलेक्टर दीपकार ने स्वास्तमले के साथ बार्ड नम्मल 10 से 13 तक जो मुस्लिम आबादी का बार्ड है वहां ब्रमण किया है लोगों को समझाईज दिये लोगों से कहा है कि मीजल्स के टीके लगवाले यह महामारी यहां बहिंग घर तबाही मचाए जहां लेवा बन रही हैं मासूम बच्चे इसका सिकार हो रहें पांच बच्चों की मौट के खबर है जिला प्रसासन स्वास्त मैकमा एक महीने से कुछ कर नहीं पा रहा है जहां कुछ बच्चों के खतम हो जाने की खबर है यानि मीजल्स की बीमारी यहां महामारी बनकर फैली है और एक प्रकोप इस छेत्र में फैला है। क्योंकि यह दॉक्टर्स को भी बताया गया है। कि दूसरी जगे जाकर के दिए इलाज कर बाते हैं, तो कई बार नुकसान इनको उठाना पड़ रहा है। और वैसी गल्ती इसमें भी हुई है। जब से जाना तबाही बच्चों पर आफद इस शेत्र में आई है मीजल्स को लिग क्या कर सकती है सरकार क्या कर सकता है प्रशासर जड़क खवर दे हम दो मुख्य मंद्री से कहेंगी कि बताओ टीके बने हैं दवाईएं बने हैं फिर क्यों मासूम बच्चे इस छेत में मर रहे हैं सबाद परकरार है होटल सागरिन की नई सौगात रूफटॉप रेश्टूरेंट के साथ सभी स्वादिष्ट व्यंजन बो भी एक ही चत के नीचे अब आपके सागर में तो जरूर पधारें हनुमान मंदिर के पास सिविल लाइन सागर